रोशनी देवी जी स्वागत है आपका रॉस्कार मैं जी नमस्कार रॉस्कार भाई साब जैहिन स्वागत है भाई साब मैंने आपको मुबार्ग बात देने की निरी साश्यमा जो विचानुए सालखी है तो आप ने बता था जैटुनकर नमग और निथी देनिया सोंख कि ना निकल गी माजी की मरे की तो मेरे को बड़ा खुशी हो लिए वाई साथ क्या बता हूँ आपको ऐसी दुआ देखती है वाई साल किया वाई साथ पिछानुदे साथ और एक वाई साथ मैंने जैचुन का नमक मंगवा लिया तीन चार बार अब की बार कुछ बुरे-बु भी इतनी बुजर्ग सास के लिए इतनी तड़प मैंने इतनी तड़प किसी बहू में आज तक नहीं देखी वो 90 साल की तो आपकी भी उमर अच्छी होगी लेकिन ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी जीत है आपकी जो आप अपनी सास को मा की तरह महबत करती है अच्छे द को कहीं न कहीं मिलता है हो सकता है मुझे भी दूआ मिल जाए क्योंकि वो इतनी बुजर्ग महिला मेरे लिए दूआ कर रहे हैं उनको फाइदा हो गया इस उमर में मुझे भी बहुत खोशी हो रही है हमारे हाँ से अगर आपने मंगाया है नमक जैतुन तो वो नकली नहीं आसकता हमारे हाँ से हमारे हाँ बाकाइदा इसको चेक करने की वो है प्लांट है मशीन है हमारे हाँ से जब भी आएगा असली ही आएगा तो कभी ऐसा हो सकता है कि थोड़ा सा रंग का फर्क हो बरसाद की वज़े से या गर्मी की वज़े से कुछ ऐसा हो सकता है लेकिन इस हमारा छेक होने के बाद यह भी बेजा जाता है हम बिल्कुल एक बार भी ऐसा नहीं कर सकते कि कि इसको बगएर चैक करें और उसके चैक करने की मशीन हमारें हमारे पास है आप उस पर भरोसा कर सकते हैं और कोई सवाल हो बताई यह बहुत धन्यवाद आपका जुड़ने के ल निएसे निवयदन है आपके साथ, कि जिसको भी, किसी मेरे मशवरे से फैदा पहुंचे ए, तो वो मशवरा आप आगे तक महच आजीजे, ताके जितनी तकलिफ में आपकी सास थी, जआने कितने लोग हो उनको भी फाइदा पहुँचना चाहिए उनतक बाद पहुचने चाहिए ताके उन्हेंप फाइदा हो सकते डिली से दयव्तीजी स्वागत है आपका दिनमस्कार कर नमसकार बात स्वागत ददीजैवती वेंकर थैंक्यो भाई साथ, भाई साथ मैंने बहुत सारा ओडर कर दिया, पांच अलवीरा की बोटल, डो जतुन की, शिर्के की, और गॉन सिया, गॉन मोरिंगा, नमक जतुन, और बहुत सारे सब रिस्तेदार बोले, हमारे दीब मंगालों, हमारे दीब मंगालों, बहुत अच्छा कोई, वो कहेंगे, चित्ती इजदत आप करेंगे, इतना ही वो करेंगे, और रखा करिए से माया कर, क्योंक्त कभी शौर्ट बहुत हो जाती है, मैं इसको चाहे कितना ये बना लूँ, आखिर में शौर्ट हो जाती है, पता नहीं क्या है, और वो इतना मशूर हो रहा है, इ बगवान की मदद मिल रही है, और दोनों भाई बहन का नाम हो रहा है, काम करने वाला तो कोई हो रही है, बगवान है, तो जब तक अचली मिलता रहे गा लोगों को, जब तक फाइदा होना मुम्किन है, कोई सवाल आपका, दैवती जी? जी, सवाल है मैं, बाई साथ यह अध्वीरा के सिर्के में भी हम, कई बार जैसे खटम हो जाए, जब उनका सुर्फ़ा तो लख्टन, अद्रक निम्बू, ये भी बना, इसमें भी बना सकते हैं, अर्यूज कर सकते हैं, जरूर, जरूर कर सकते हैं, और ये तकरीबन सुर्फ़ार स्वागत हैं आपका, नमस्कार मैं, जी, नमस्कार मैं, नमस्के सर, जैहिं स्वागत है रवा साथ, जी सर, हमने गोंतिया मगवाया ता सर अपने हाथे, तो उससे हमको बहुत फादा हुए है, लबबे पस्टें फादा हो गया है, फोड़ी सा बचा है सर, अनिता जी और कोई सवाल है आपका जी सब्सक्राइब अगर असली मिल जाए तो फाइदा भगवान देता है लेकिन चीज तो असली मिलने चाहिए मतलό hope आपको रबड़ी बनानी है तो दू ही न मिले उसकी कुछ और चैले तो रबड़ी नहींबनेगी ऐसी रुटी बनानी है तो आटा चाहिए ऐसी असली दवाबनानी है तो वह मेटेरियल चाहिए जो हम बताते हैं और असली चाहिए नकल बहुत करते लोगा आप तो जान कर ले और लोग को बता हैं इसके बारे में लोग बहुत बहुत तकलीफ में आपको तो सिर्फ एक साल से तकलीफ दी और लोगों को ददद साल से तकलीफ होती है तो उन लोगों तक कि ये निसका पहुचा है तब हम आपको बहुत ज्यादा बहुत शुक्रिया कहेंगे और बह किसी और की कर दीजें बस ये सिलसला कायम रहे और कोई भी आदमी हो चाहे दुश्मन भी हो उस तक ही निसका पहुंचना चाहिए ताकि वह भी अपनी बीमारी से निजात पा सके और के सवाल देंगा कोई सवाल ने था जुन-जुनाहट थी पैरों में तलों में हाँ जुन- अब अभी आपके पाँ है भी इसे इस्तेमाल करें और वजन ना उठाएं देखिए बात चीज से मुझे आप बहुत महनती महिला रग रहे हैं महनत कम करें इलाज के दरण और वेस्टन ट्वालेट इस्तेमाल करें वजन जादा हो तो कम कर लें वजन जादा भी एक बिमार है जिन लोग को वजन जादा है कम फाइदा हो रहा हो नहीं हो रहा हो वजन लिमिट में रखें अपने कद के अनुसार तो आप हमेशा सेहत बंद रह सकते हैं मुंबई से हैं परहत स्वागत है आपका जी मैं हाकीन साब से पहले तो बहुत नीज शुस्रिया अदा चाहती ह है कर दो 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 है कर जब बनाओंगी तो फिर कौन करे रहा कि düşगी मेरा दिल भीमिंही 146 कुछ करने के लिए खरी होते हैं उमर कितनी है फर्णाव की जी मेरी उमर है 33 है तो लोगा है ठीक है बच्चा देखो अभी आपको फाइदा शुरू हो गया है हो सकता है कुछ दिन और लगें अच्छा काम को आपके लिए बिलकुल मना नहीं है आप काम करें लेकिन महनत वाला न करें खाना वना मनाएं हूँ अच्छा अच्छा हुद कि खाएं बाइको भी खिलाएं गरवाना को खिलाएं हुँ वजन ना ओठाएं हैं रिटांडइर ना ठाएं गया बमबए में तो और जो आप समलती हैं चैने तो यह इसा ना करें अपके साथ अपके घर मेंआपके रिए खास तौर पर अगर यह सब बातें आप करती हैं आपको मुकमल फाइदा मुमकिन है। अगर उनका चुट्टी पर जाना है तो बेशक दो भी नेगली चले जाएं लिखने मत होएं। हमें इतनी आदत पड़गी उनको सुनने की देखने की तो हम बहुत मिस करेंगे। दूसरा एक मेरी अंटी रमा मेता तो उनकी दो तीन बिमारें में मैंने उनकी दवाई दी अपने पास से तो ठीक हो गई है। उनका फोन नहीं लगता, वो मेरे से लड़ती है। कहते हैं कि दयावन्ती का फोन रोज लग जाता है, बर्मा जी का रोज लग जाता है, मेरा क्यों नहीं लगता। मैं अपने टीम से कहिएगा कि उनका फोन आए तो जरूर बात करा दें। माई जान मेरी बेटी ने गॉन मरिंगा खाई उसके बालों में गैप है। बच्पन में उसको ना इंफेक्शन होगी थी पालर से। तो पहले तो चक्ते से पढ़ गे ठीक होगी लेकिन अब भी देखने से उसमें गया पाता है। मैंने उसको नंबर दिया था अपका तो दिल्ली में रहती है। उसने गॉन मरिंगा खाया दूद के साथ सौ गरम पूरा। दूसरा स्वाल है मेरी भावी है। उनको पिनियों में दर्द होता है। अब एडियों से उसमें दर्द होता है। तीसरा मैं थायरेड की गोली खरती हूं सुबार। और थात में अपका मुरिंगा वला नुस्खा बनाया हूं मैंने। तो आप कहते हैं कि द्वाई भी खाओ और वो भी खाओ। तो मैं दोनों चीज़ें लेती हूं मैं लिए मेरी हल्की सी आंख्रों के नीचे सूजन आ जाती है। बहुत बहुत थैंकी बहुत बहुत धन्यवाद अगवाना। हमारे साथ जुड़े रहें और कितने शिकायदे करें। जब हम जुड़े रहते हैं तो रोज आना घर भी जाते हैं तो बीवी को adult क किसी रिश्ता है आपका। हर अपने लोग शिकायत कर सकते हैं गेरहंसे से क्या शिकायद है। तो रिटार्मेंट का तो अभी चार-पांच महीन हैं, सवाल बता है इनका, बेटी को लेके बालों में गया आप हैं, कभी प्रॉब्लम आ गए थी पाडलर से, अचा बेटी को गौन मौरिंगा दें तो अलसी मिला कर दें, अधा चमच अलसी और अधा ग्राम गौन मौरिंगा रोजा ना दें, मोटी सी है, मतलब बच्ची हेल्दी है तो पानी से दें, कमजोर सी है तो दूर से दें, एक बार दें या दो बार दें, बच्ची को थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन मैंने अपने जीवन में इससे अच्छी दवा नहीं देखी, बागवान को मर्जी ह तो फायदा होना चाहिए, मैं शरमिंदा हो जाता हूं, हलाकि मेरा कुसूर नहीं, इसी से लोग chemotherapy भी ओ जाता है, कलिभी नहीं देखी हना ह। मैं दुआ भी करूँगा उसके लिए. भाबी, एडियों के उपर की तरफ दर्द होता है? हाँ, दर्द कहीं भी हो किसी को, एडियों से उपर पिंडलियों में, घुटनों में, थाइज में, कमर में, मौंडों में, गौंस से याद दे दिया करी, आदा आदा गिराम, दो बार, पानी से या दूस से, ठीक है, तो वज़न नहीं उठाएं, और वेस्टन टॉयलिट इस्तमाल करें, अच्छा रहेगा बहुत, फाइदा होना मुम्किन है. थारेड है, इन्हें खुद को मौरिंगा का इस्तमाल कर रही है, और आखों के नीचे सूजन आ गई है, अज़ा आखों के नीचे अगर किसी को सूजन हो, तो अपने बलेट पेशल पे नज़र लखें, याद से, एक दिन में पांच-छे बार, जब बहुत सुकून से बैठ हो तो अपना बलेट पेशल चेक करें, पांच-छे बार लिकलें, कितने टाइम पे कितना, यहाँ पर सूजन आती है नहीं है, तो बलेट पेशल की निशानी है, अगर बलेट पेशल हो तो फिर, वो जो गॉन वारिंगा का निसका आप खाते हैं, उसमें एक चुटकी, खान मैं भी दूआ करता हूं कि इसको फाइदा हो जाए. मतलब दर्व का बिल्कुल बंद हो जाता और कभी होता है, कितने दिन से ले रहे हैं आप बारा जी? यह बारा दिन से यह भी ले रहा हूं साथ में दोनों, चीक, ठीक. और इसको मैंने केपसुल में बर लिया है, दो सो पच्चिस केपसुल बने सो ग्राम में. तो देखिए, आपको बारा दिन में काफी फाइदा शुरू हो गया है. यह रॉप मैटेरियल का अच्ची दवा है, लेकिन भगवान ने इसमें वो शक्ती दी है, कि आप महसूस कर रहे होंगे, और कभी जरा सा कम कभी जादा ऐसा होगा. क्योंकि यह रॉप मैटेरियल के कुद्रती दवा है, और यह शिरका भी कुद्रती है, और आपको बहुत तहीं से भगवान फाइदा दे रहा है, तोड़ा सबर करें, यह दवा खतम होते होते हैं, आपके दर्द में निवारन मुमकिन है. बस बज़न नहीं उठाएं और ज जुड़े रहें, और जिनको भी यह रोख हो, उनको बताएं कि एक ऐसी कच्चा रो मैटेरियल आता है, जिसमें भगवान ने फाइदा रखा है, बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए हैं. लक्षमी जी जुड़ गई है हमारे साथ, स्वागत है आपका मैम. हलो, जिया, नमस्कार. जी, नमस्कार मैम. जी, नमस्कार मैम. जैचुन का नमक है, जैचुन का फिरका है, और चवंफरास है, और चुरन भी महने बनाया, बहुत अरहा हमारे साथ, सबसे यह कहते हैं, कि अगर बरोटा हो किसी को, तो अपनी कंपनी से मंगाया है, मा की कहीं से नमगाया है, क्योंकि जूसरा कहीं देगा आजमी तो अच् जैचुन का नमस्कार, मुझे बहुत आरहा है, मेरा नाटी भी सही है, हाइड उसकी अच्छी है, मेरा हाथ भी सही हो रहा है, और मैंने चेहरे के लिए मंगाया था, तो मेरे चेहरे को सेख हो रहा है, लेकिन बाल मेरे सही हो रहा है, क्योंकि मेरे 50 साल हूं रहा है, उसमेर मुझे फाइदा हो रहा है और मैं बहुत दरोसा करते हूं सारा काम छोड़ते दिखती रहती हूं अभी काम तपड़ा है रेकिन मैं प्यारी करें चलो करते देश लेती हूं कि आने काम करूगी और अभी जिवाई सब कहते हैं उनके नाती है 22 साल का उसके पसीना भी बहुत आ अंभी बहुत बहुत आ काम मिल प्लुफ Wea कू sommes तो आराम में से अश्टर अचे वा वह पोरा आ लो करी कि बहुत बड़ा काम कर रहे है कि सेव कर ने पर देखीन के हम यह नहीं कहते हैं, हम से ले लो हम ऴी कहते हैं अस्ली ले लो कहीं से भी लो लेकिन अस्ली लो क्योंकि बड़ी वैमानी श्रुूर हो गई है हमारे समाज में तो हम भी द्रवाएल रखते हैं कि किसी को असली की ज़रूदत हो तो हम पहुंचा सकें मैं हम इतना ओडर होता हम दे नी पाते हैं इसलिया हम कहते हैं कहीं से भी लू असली लो और नकली असली की जिम्मदारी आप ही की होती है तो बहुत धन्यवाद हम पर भरोसा करने के लिए और नाती को उजरा सा नमक जैतून दें जिनको पसीना बहुत आता है और ये सब परिशानिया हैं बद्बू आती है तो एक बात दिया करें इंशालला उनकी ये तकलीफ मुझे बगवान से उमीद है कि उनको फाइदा होना चाह रहे हैं पता नहीं क्यों तो इसको अगर जरा सालसी का पॉडर भी इसके साथ ले लिया जाए तो और ज्यादा अच्छे नतीजे आ सकते हैं बहुत शुक्री हमारे साथ जुडने के लिए